नमस्कार, स्वागत है आपका BIG NEWS 24x7 में। आपके साथ हूं मैं संपदा। वक्त हो चला है आज की मुख्य खबरों का, तो चलिए एक नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर।
महाराष्ट्र में कोरोना महामारी की वजह से रक्त की कमी हो गई है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि राज्य में सिर्फ 7 दिन के लिए रक्त उपलब्ध है। इसके मद्देनजर मुख्यमंत्री ने लोगों से रक्तदान करने की अपील की है। साथ ही उन्होंने कहा है कि हर 3 महीने में कम से कम एक बार रक्तदान अवश्य करें। हुगली जिले के चापदानी के अंगस इलाके में एक जनसभा में प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दिलीप घोष ने दावा किया है कि बंगाल के लोग टीएमसी से पैसे लेंगे और लेकिन वोट भाजपा को ही देंगे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हमेशा पैसों का अभाव का रोना रोती है। अक्सर उन्हें कहते सुना जाता है कि सरकार के पास पैसा नहीं है। यदि पैसा नहीं है तो उन्होंने प्रशांत किशोर को 500 करोड़ रुपए कहां से दिए? क्लबों को लाखों रुपए कहां से देती हैं? कोरोना के कारण बंद चल रहे स्कूल एवं कॉलेजों को देखते हुए वर्तमान समय में अधिकतर स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई की जा रही है, लेकिन पिछड़े वर्ग व गरीब विद्यार्थियों के पास एंड्रॉयड फोन न होने से वे परेशान हैं। छात्रों की समस्याओं को देखते हुए पश्चिम बंगाल राज्य सरकार ने गरीब विद्यार्थियों को एंड्रॉयड टैब देने का फैसला किया है। पश्चिम बंगाल भाजपा के प्रदेश महासचिव सायंतन बसु ने ममता सरकार पर आरोप लगाया है कि वो केंद्र के पैसों से कमीशन ले रही है। साथ ही उन्होंने कहा है कि तृणमूल हमेशा भाजपा पर आरोप लगाती है कि हम हिंदू, मुस्लिम, बंगाली, गैर बंगाली करते हैं। इस तरह की राजनीति का अब अंत निश्चित है। भाजपा नेता भारती घोष नंदीग्राम में एक बैठक से वापस आने के दौरान चांदीपुर की एक दुकान पर बातों बातों में ही अपने कर्मियों के लिए चाय और ऑमलेट बना डाला। इस दौरान उन्होंने विपक्ष पर निशाना भी साधा। पश्चिम बंगाल मिदनापुर जिले के कोलाघाट सहित देउलिया बाजार क्षेत्र में गरीब लोगों में कोलाघाट सोशल सर्विस सोसाइटी द्वारा कंबल वितरण किया गया। कैप्टन मल्लिक ने लगभग 100 लोगों में कंबल के साथ साथ बिस्किट का भी वितरण किया। हाल ही में पश्चिम बंगाल के पूर्वी मिदनापुर जिले के युगनगर के डोमपारा क्षेत्र में आग लगने से तकरीबन 4 बस्तियां जलकर राख हो गई थी। इस कड़ी में भाजपा प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष ने बस्ती का दौरा किया। इसके साथ ही उन्होंने लोगों को आश्वासन दिया है कि वो बस्ती वालों का हर संभव मदद करेंगे। पश्चिम बंगाल के हल्दिया पोर्ट का केंद्रीय जहाज मंत्री मनसुख लक्ष्मण भाई मांडवी ने दौरा किया। इस दौरान उन्होंने कोलाघाट के भाजपा नेताओं के साथ एक सांगठनिक बैठक भी की, फिर हल्दिया बंदरगाह का दौरा किया। पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी जिला आबकारी विभाग ने खुफिया सूचना मिलने के बाद लगभग 4 मिलियन रुपए की शराब जब्त की है। इसके साथ ही 2 शराब तस्कर भी गिरफ्तार किए गए।
अब तक के लिए इतना ही। खबरों को और भी विस्तार से जानने के लिए बने रहिए BIG NEWS 24x7 के साथ। धन्यवाद।